अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं मुझे Uzma Gillani को Leo TV Network पे। नाज़रीन, पिछला जो हमारा मेरा वीलॉग था, छोटा सा एक मेरा वीलॉग था टेन मिनट्स का, उसमें मैंने कुछ महंगाई के ऊपर बात की थी और आप लोगों से कहा था कि आप मुझे अपना फीडबैक दें और मुझे जो भी आपका क्वेश्चन हो वो मुझसे कीजिएगा। तो मुझे बहुत सारे लोगों ने क्वेश्चंस भी किए और मुझे बहुत अच्छा फीडबैक दिया आपने, उसके लिए थैंक यू सो मच। अच्छा, अब क्योंकि छोटे थोड़े से टाइम में मैं बहुत ज़्यादा क्वेश्चन के आंसर्स तो नहीं कर सकती। एक क्वेश्चन मुझे एक खातून ने भेजा और उसमें उन्होंने मुझे वही महंगाई का रोना था कि महंगाई ज़्यादा हो गई, मेरे बिल ज़्यादा आने लगे। तो उन्होंने मुझे ये बताया कि मेरे घर में दो एसी हैं, मेरा बिल छत्तीस सैंतीस हज़ार रुपये आता है, ये देखें मेरी ग्रोसरी की लिस्ट है, मेरा जो है वो पच्चीस तीस हज़ार का ग्रोसरी, और वो बहुत परेशान थी। मैंने उसको जब थोड़ा सा पढ़ा तो मेरे जहन में ये बात आई, देखें हमें ख़ुद भी तो कोशिश करनी है ना, बेशक महंगाई ज़्यादा है लेकिन हमें ख़ुद भी कोशिश करनी है, हमें देखना है कि हमारे पास कितने अमाउंट है, हमने उसमें आ, क्या चीज़ ज़रूरी है। उनकी ग्रोसरी की लिस्ट में चीज़ थी, केचप थे, कपड़े थे, बहुत ज़्यादा ऐसी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ें थी जिनके बगैर हम अच्छा गुजारा कर सकते हैं, आटा दाल चावल ये चीज़ें नहीं थी। तो महंगाई के प्रोग्राम में फिर मैंने सारी डिटेल इसी बारे में बात की थी। और ये भी आप लोगों देखें, हमें ख़ुद भी साथ चलना होगा, हमें ख़ुद भी आ, कोशिश करनी होगी कि हमारे घर के हालात बेहतर हों, क्योंकि हम महंगाई को तो नहीं रोक सकते लेकिन अपने अखराजात को रोक सकते हैं। और अपने घर में आप बिजली बचाने की कोशिश करें और आप अपनी ख़र्चों को कम करें तो <clears throat> ज़ाहिर सी बात है कि हम उसमें इस तरह से अपने हालात को बेहतर बना सकते हैं। तो उसके बाद आज फिर मैंने ये सोचा कि आज हम थोड़ी सी बात करेंगे दहशत गर्दी पे और इंतहा पसंदी पे। तो नाज़रीन, इंतहा पसंदी और दहशत गर्दी ऐसी इस्तिलाह है जिस पे जिसको सुन के बहादुर से बहादुर, बहुत मजबूत दिल का इंसान भी कांप जाता है और डर जाता है, क्योंकि ये इतनी खौफनाक चीज़ है और हमारे मुल्क में बहुत ज़्यादा इस दहशत गर्दी और इंतहा पसंदी ने तबाही मचाई है। अच्छा, अल्लाह ताला ने भी हमें हुक्म दिया है और अल्लाह ताला ने भी मुसलमानों से यही कहा है कि अमन और सलामती से पूरे पूरे अपने दीन में दाखिल हो जाओ, क्योंकि अमन और सलामती ही इस्लाम का दूसरा नाम है। और जो लोग हमारे मुल्क में दहशत गर्दी पैदा करते हैं, इंतहा पसंदी पे चीज़ों को ले जाते हैं, ज़ाहिर है कि वो हमारे दुश्मन हैं, हमें ये बात सोचनी चाहिए। पिछले कुछ सालों में पाकिस्तान में दहशत गर्दी में बहुत सारे लोग, बेशुमार लोग मारे गए और 2014 में हमारा ऑपरेशन ज़रब अज़्ब जो शुरू हुआ था अभी तक वो जारी है और उसमें बेशुमार हमारे फ़ौजी जवान शहीद हुए। और आपको पता है कि एक एक जगह पे जब कोई ब्लास्ट होता है या कोई दहशत गर्दी की वारदात होती है तो उसमें जो लोग शहीद होते हैं।
उनके पीछे कितने ख़ानदान तबाह होते हैं, कितने बर्बाद होते हैं, कितनी अमलाक को नुकसान पहुंचता है, कितने ऐसे बूढ़े माँ बाप होते हैं जिनका सहारा होते हैं उनके बच्चे, कितनी ऐसी औरतें होती हैं जिनके शौहर शहीद हो जाते हैं और वो बेवा हो जाती हैं और उनके छोटे छोटे बच्चे पीछे रह जाते हैं। और फिर होता क्या है, माशरे में थ्रू आउट एक बिगाड़ पैदा होता है कि जिनका जिनका वालिद इस दुनिया में नहीं रहता, अब उनकी परवरिश की सारी तवज्जो वालदा पे हो जाती है। कभी वो बच्चे अच्छे भी बनते हैं, कभी वो बच्चे आवारा भी निकल जाते हैं, बाप के बगैर बिगड़ जाते हैं। फिर वो क्या होता है, फिर पूरे माशरे में एक बिगाड़ पैदा होता है। फिर वो आगे चल के जो जिस तरह का काम करते हैं, तो ये एक दहशतगर्दी की वारदात हमारे पूरे माशरे पर एक बहुत ही बुरा असर डालती है। <clears throat> अच्छा, इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न है इंतहा पसंदी। और इंतहा पसंदी का मतलब ये है कि किसी से बेइंतहा नफ़रत या किसी से बेइंतहा मोहब्बत, यानी आप किसी से इतनी नफ़रत करें कि उस नफ़रत में आप इंतहा को पहुंच जाएं, या आप किसी की मोहब्बत में इतने अंधे हो जाएं, वो चाहे कोई सियासी लीडर हो, चाहे कोई आपका हीरो हो, चाहे कोई भी हो। और हमारा दीन इस्लाम भी हमें इंतहा पसंदी से रोकता है। शख्सी मोहब्बत के सख्त ख़िलाफ़ है कि किसी एक शख्स के लिए आप आप इतने ज़्यादा उसकी मोहब्बत या नफ़रत में पागल हो जाएं। तो ये चीज़ें हमारे मज़हब ने भी हमें रोका है, हमारे लिए बेहतर भी नहीं है। और इंतहा पसंदी की जो आखिरी स्टेज है वो है दहशतगर्दी, क्योंकि जब आप इंतहा पे पहुंचते हो तो फिर आपको बस ये होता है कि या मार दो या मर जाओ। उसमें क्या होता है कि फिर वो दहशतगर्दी की तरफ वो चीज़ आ जाती है। तो हम लोगों को माशरे, अपने माशरे को बेहतर करना होगा। देखें, जब हम एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं करेंगे, एक दूसरे की बात सुनेंगे नहीं, एक दूसरे को हमारे अंदर एतदाल ख़त्म हो जाएगा, हमारी तबीयत में से तहम्मुल ख़त्म हो जाएगा, तो फिर ज़ाहिर है हम इंतहा की तरफ जाएंगे। अब क्या हुआ है हमारे मुल्क में, हमारे मुल्क के हालात ऐसे हो चुके हैं कि अब हम आ, किसी कोई हमारे मुल्क में आफत आती है, कोई कोई मुसीबत आती है, जैसे सैलाब आया, ज़लज़ला आया, तो हम लोग एक दूसरे के साथ खड़े नहीं हो पा रहे। कुछ अर्से पहले तक मुझे याद है 2008 का ज़लज़ला था, और 2008 के ज़लज़ले में ना कोई सियासी पार्टी थी, ना कोई जमात थी, ना कोई फ़िरका था, सब एक साथ थे और मैं भी उनमें शामिल थी। और हमारा कॉलेज का पूरा ट्रिप, हमने पैसे जमा किए, कपड़े जमा किए, बहुत सारी तंजीमें थी, जमात इस्लामी भी उसमें थी, एम क्यू एम भी उसमें थी, पीपल्स पार्टी भी हमारे साथ शामिल थी, उसमें नून लीग भी थी। सब ने बढ़ चढ़ के अपने मुल्क के लिए उस सारे कार्य खैर में हिस्सा लिया। और फ़ौज हमारी तो हमेशा आपको पता है कि आगे आगे होती है। उससे क्या हुआ कि वो सब इकट्ठे हो जाते हैं, एक जगह पे पूरे कौम बन जाते हैं। लेकिन दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी का नुकसान क्या होता है कि जब आप इंतहा पे चले जाते हैं ना, तो फिर आप अपना फ़ायदा नुकसान नहीं समझ पाते। आपको ये होता है कि बस मैं इस शख्स से इंतहाई नफ़रत करता हूँ, ये बहुत बुरा है, और मैं इससे इंतहाई मोहब्बत करता हूँ, ये बहुत अच्छा है। आप अच्छे और बुरे में फ़र्क नहीं कर पाते, तमीज़ नहीं कर पाते, और वो जन्म देती है इंतहा पसंदी को, और इंतहा पसंदी की आखिरी स्टेज है दहशतगर्दी। तो नाज़रीन, हमें ये ख़्याल करना चाहिए, ये मुल्क हमारा है, ये मुल्क हमने बहुत ही ज़्यादा कुर्बानियों से हासिल किया है। हज़ारों लोगों को अपनी जान कुर्बान करनी पड़ी, हज़ारों माओ बहनों बेटियों को अपनी इज़्ज़तें लुटानी पड़ी, लोगों के घर बर्बाद हो गए, लोगों के प्यारे अपने जुदा हो गए। किस हाल में किस तरह हम लोग इंडिया से पाकिस्तान पहुँचे और हमने एक अलग मुल्क अपने लिए हासिल किया, और आज हम उसमें बहुत सुकून से हैं। अगर आप इंडिया में या दूसरे मुल्कों में मुसलमानों के हालात देखें तो अक्सर जगहों पे मुसलमानों के हालात बहुत ख़राब हैं, आपको आज़ादी नहीं है। हम अपने मुल्क में आज़ादी से सांस ले, ना ना सिर्फ हम, ना सिर्फ मुसलमान, बल्कि आप हमारे यहाँ अकलियतों को देख लें, क्रिश्चियंस को देख लें, हिंदुओं को देख लें, सब कितने खुशी से रहते हैं, मिलजुल के रहते हैं। कोशिश करें कि किसी भी रिश्ते में, किसी भी जज्बे में इंतहा पे ना जाएं, क्योंकि अगर आप इंतहा पे चले जाएंगे तो वही होगा जो पिछले पाँच साल से हमारे मुल्क में हो रहा है। यानी कि अगर सैलाब आया है तो हम ये कह रहे हैं कि जी गवर्नमेंट को पैसे मत देना, इनको पैसे मत देना, ये बुरे हैं, ये चोर हैं, ये बुरे हैं, ये गलत हैं, ये लुटेरे हैं, बजाय इसके कि हम सब एक जान होके, एक कौम होके अगर अपने मुल्क के लिए काम करते उस तरह जैसे हमने 2008 के ज़लज़ले के बाद किया था, तो हमारे हालात इतने बुरे नहीं होते। और आज आप देखें हमारे मुल्क के क्या हालात हैं, फसलें हमारी तबाह हो चुकी हैं, घर हमारे कितने टूट चुके हैं, मवेशी हमारे ख़त्म हो चुके हैं, और हम एक बहुत ज़्यादा महंगाई की और उसकी दलदल में फंस चुके हैं। तो बस मेरा कहना यही था कि कोशिश करें अपने जज्बों में, अपने पसंद में, अपने चॉइस में आपको इंतहा पे नहीं जाना। आपको किसी भी किसी भी चीज़ में, किसी भी बात में, चाहे वो आपके घर के बारे में हो, चाहे मुल्क के बारे में हो, चाहे रिश्तेदारों के बारे में हो, चाहे अपने प्यारों के बारे में हो, आपको एतदाल में रहना है, क्योंकि अल्लाह ताला ने भी हमें एतदाल पसंदी का हुक्म भी दिया है और पसंद भी किया है, और दहशत गर्दी और इंतहा पसंदी को सख्त नापसंद किया है, क्योंकि दहशत गर्दी का नतीजा सिर्फ तबाही और बर्बादी है, और उसमें जो लोग जान से जाते हैं, आपने देखा है कि वो ऐसी हालत में होते हैं कि उनको देखा भी नहीं जा रहा होता, उनकी लाशें भी नहीं मिलती, उनकी लाशों के टुकड़े मिलते हैं, और मतलब बहुत ज़्यादा, इससे ज़्यादा खौफनाक कोई चीज़ नहीं है। तो ख़्याल करें, अपने मुल्क से मोहब्बत करें, अपने प्यारों से मोहब्बत करें, अपने इस देश से, सरज़मीन से मोहब्बत करें, जहाँ पे अब ऐसा यार वाला सर रह गया है और ज़मीन तो हमें नज़र ही नहीं आती। ये ज़मीन है तो हम हैं, और अगर ये ज़मीन नहीं है तो हम भी नहीं हैं, क्योंकि हम अवाम हैं। तो आप मुझे बताएं आ, क्या भला कर सकते हैं, क्या बेहतर कर सकते हैं हम अपने माहौल को, आसपास के लोगों को किस तरह से इंतहा पसंदी से रोक सकते हैं, अपने मिजाज में तहम्मुल और बर्दाश्त पैदा करके। आ, मुझे फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा। मेरा एड्रेस जो है वो Leo TV Network का ईमेल आपके सामने आएगा।
हमारा जो व्हाट्सएप नंबर है उस पर भी आप मैसेज कर सकते हैं, हमारे ट्विटर पे भी आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं और ज़रूर मुझसे सवाल भी करें और मुझे फ़ीडबैक भी दें और मुझे बताएं कि आगे के लिए हम कौन से टॉपिक को चूज़ करें और उसके ऊपर बात करें। अगले प्रोग्राम्स में हम इंशाअल्लाह अपने साथ कुछ मेहमानों को भी बुलाएंगे, कुछ लोगों से बातचीत भी करेंगे और जैसे जैसे हमारा प्रोग्राम आगे जाएगा तो उसमें मज़ीद बेहतरी लाने की कोशिश करेंगे। तो नाज़रीन, अभी तो हमारी वैसे भी ये टेस्ट ट्रांसमिशन चल रही है, तो इंशाअल्लाह इसको बेहतर करने के लिए आपकी फ़ीडबैक की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। हमें अपना फ़ीडबैक दें और हमें बताएं, क्योंकि हम आवाम हैं और हम एक दूसरे के साथ हैं। तो मुझे आपके फ़ीडबैक का इंतज़ार रहेगा। Thank you so much. अल्लाह हाफ़िज़।